हेलो दोस्तों, ReadersBooksHub में आपका फिर से स्वागत है। आज हम बात करने वाले हैं जीवन के रहस्य के बारे में। तो आइए शुरू करते हैं एक स्टोरी के माध्यम से। एक लड़का जो कि जीवन के सत्य, कुदरत और शरीर में मौजूद शक्तियों की तलाश कर रहा था, उसे किसी ऐसे आत्मज्ञानी सन्यासी की जरूरत थी जो उसे जीवन का रहस्य बता सके। वो तलाश में निकल पड़ा। कई महीनों तक भटकता रहा, लेकिन वो किसी आत्मज्ञानी महापुरुष से नहीं मिल पाया। एक रात वो एक गांव में रुका। गांव वालों से जब उसने पूछा तो उन्होंने बताया कि जंगल में एक गुफा है, वहाँ एक आत्मज्ञानी सन्यासी बहुत समय से रह रहे हैं। वो आपको सही मार्गदर्शन दे सकते हैं, लेकिन वो किसी से बात नहीं करते। अगर आप सच में उन्हें आप में कोई बात नजर आएगी तभी वो आपसे बातें करेंगे। लड़का आधी रात में ही जंगल के उस गुफा के लिए रवाना हो जाता है। कई दिन बीतने के बाद जब उसे गुफा मिलती है तो वो देखता है कि सन्यासी आंख बंद करके साधना में लीन है। लड़का उनकी साधना खत्म होने का इंतजार करता है। जब वो आंखें खोलते हैं तो सामने वो लड़का होता है। लड़का कहता है, प्रणाम, मैं बहुत दूर से आपको ढूंढते हुए यहाँ आया हूँ। मैं आपसे कुछ पूछना और जानना चाहता हूँ। सन्यासी उसे कोई जवाब नहीं देते और उठकर जाने लगते हैं। लड़का कहता है, आप जैसे महान सन्यासी हम जैसे लोगों का मार्गदर्शन नहीं करेंगे तो कौन करेगा। इन शब्दों को सुन करके सन्यासी रुक जाते हैं और उससे कहते हैं, मैं तुम्हारे सवालों का जवाब देने के लिए तैयार हूँ, लेकिन तुम उसके जवाब लेने के लिए भी तैयार रहना, क्योंकि हर कोई सत्य को ग्रहण नहीं कर सकता। तब लड़का पूछता है कि आप यहाँ कब से हैं और अपना पेट कैसे भरते हैं। सन्यासी कहते हैं, पेट भरने के लिए मैं हवा को खाता हूँ, फूल की सुगंध सूंघ लेता हूँ, इससे मेरा पेट भर जाता है। यह सुन करके लड़का चौंक जाता है, भला हवा कोई कैसे खा सकता है। लड़का उनसे बहुत से सवाल पूछता है, फिर अंत में पूछता है कि अगर कोई आपकी तरह अपने शरीर में मौजूद चमत्कारी शक्तियों का प्रयोग करना चाहे तो उसे क्या करना होगा। एक साधारण मनुष्य उस अवस्था तक कैसे पहुँच सकता है, आप मार्गदर्शन करें। सन्यासी उस लड़के को तीन बातें बताते हैं जो बहुत गहरी बातें हैं और हम सबके काम की बातें हैं। इस दुनिया में सारा चमत्कार हवा में छुपा हुआ है। अगर कोई सही तरीके से हवा सांस लेना सीख जाए और यदि कोई हवा अपने शरीर और दिमाग के बंद कोष्ठों को तक पहुंचाना सीख जाए तो उसके शरीर के बंद हिस्से खुलने लगेंगे और उसके अंदर एक अनोखी शक्ति का जन्म होगा। जितनी मात्रा में कोष्ठ खुलते हैं उतनी ही मात्रा में शरीर और दिमाग हल्का होता चला जाता है और उस अवस्था में कुदरत की चमत्कारी शक्ति अधिक एक्टिव हो जाती है। साधारण लोग केवल बीते कल और आने वाले कल के बारे में सोचते रहते हैं, जिससे उनकी शक्तियां भूत और भविष्य में घूमती रहती है। अगर तुम अपने दिमाग में भूत और भविष्य के बारे में सोचना बंद कर दो तो तुम्हारे अंदर मौजूद शक्तियां इसी पल तुम्हारे शरीर के सभी हिस्सों से निकलते हुए अभी के अभी तुम्हें महसूस हो जाएंगे और अभी यह शक्तियां अलग अलग हिस्सों में बिखरी हुई हैं, उसे तुम्हें एक जगह पर केंद्रित करना सीखना होगा और तुम भी कुदरत की उस शक्ति को महसूस करना सीख पाओगे। इंसान के पास जीने के लिए केवल एक ही पल होता है। वह एक बार में एक ही सांस ले सकता है, दो सांस या दो पलों को भी एक बार में इकट्ठा नहीं पकड़ सकता। लेकिन लोग इतने छोटे एक सफलता और जीवन में अपने पर लाखों बातें थोप लेते हैं जो किसी काम की नहीं होती और ये बातें अंदर ही अंदर खोखला कर उनकी शक्तियों को खत्म करते चली जाती हैं और उनके शरीर में कचरे के रूप में शक्तियों को रोक कर बैठ जाती हैं, जिससे उन्हें बीमारी, मानसिक रोग और तनाव होने लगता है। लोग सोचते हैं हम सन्यासी चमत्कार जानते हैं, लेकिन हाँ, लेकिन इस पृथ्वी पर चमत्कार जैसा कुछ नहीं है। लोग अपने अंदर मौजूद शक्तियों को पहचानना भूल गए हैं और जो उन शक्तियों का उपयोग करना जानता है लोग उन्हें चमत्कारी समझते हैं। कुदरत की शक्ति कहो या चमत्कार, हर किसी के अंदर मौजूद है। बस हिम्मत वाला व्यक्ति चाहिए जो अपने आप को जानने की हिम्मत रखता हो। मैं जीवन के सत्य और कुदरत के रहस्य को जानकर रहूंगा, अपनी शक्तियों को जानकर रहूंगा। सन्यासी ने लड़के से आगे कहा, तुम मुझे इस लायक लगे इसलिए मैं तुम्हें ये बातें बता रहा हूँ। भविष्य में अगर तुम्हें ऐसा कोई व्यक्ति मिले जिसे सच में इस ज्ञान की जरूरत हो तो तुम इस ज्ञान को उस तक शेयर कर देना। उस लड़के ने मुझे यह बात बताई और मैं आप लोगों को इस वीडियो के माध्यम से बता रहा हूँ। अब आगे आपकी भी जिम्मेदारी है इस वीडियो को शेयर करने का। मैं आशा करता हूँ वीडियो आपको बहुत अच्छी लगी होगी। लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।